Dear student, we have to discuss about the young children learning from the sustainable development through the tradition culture. हम कल्चर के ऊपर बात कर चुके थे, कल्चर के ऊपर हमने बात की, हमने कहा कि कल्चर एक फैक्टर है, ड्राइवन फैक्टर है हमारे बिहेवियर्स का। अब अगर कल्चर को डेवलप कर दिया जाए, कल्चर के अंदर सस्टेनेबिलिटी लेके आई जाए, तो उससे क्या होगा? यानी अगर हम यूँ समझ लें कि अगर हम कल्चर को सस्टेन कर लेते हैं तो हमारी जो नई जनरेशन, जो आज बच्चा आ रहा है, वो कहाँ से नॉलेज ले रहा है? उसके जो वैल्यूज़ हैं वो अपने कल्चर से ले रहा है। Standard of good and bads, अच्छाई और बुराई के जो पैमाने बना रहा है उसका कल्चर उसको बता रहा है और वहाँ से वो सीख रहा है। अब उस अच्छाई और बुराई के पैमानों में अगर हम ये सोच लें कि हमारे जो स्टैंड एस डी जीज दिए हुए हैं, अगर उसके जहन में बैठ गया है कि जी तालीम हासिल ना करना बुरी बात है और हासिल करना अच्छी बात है, तो इसका मतलब है कि हमारी यंग जनरेशन ड्राइवन हो गई, प्रायोरिटी पे एजुकेशन आ गई और बाद में उसने कहा कि एजुकेशन के बाद हम दूसरी तरफ जाएंगे। अच्छा, आप दूसरी तरफ आ जाएं। हमने कहा जी वैक्सीन लगवाना अच्छी बात है, वैक्सीन ना लगवाना बुरी बात है। हमारी एक सोच डेवलप हो गई, हमारा वैल्यू सिस्टम बन गया, तमाम लोगों की ये सोच हो गई कि नहीं, अगर आप वैक्सीनेटेड नहीं होंगे तो ये बुरी बात है। यंग जनरेशन ने अभी इस कल्चर से सीखना है। यंग यंग जनरेशन वहाँ से उसकी सोच डेवलप हो जाएगी, वो ज़हनी तौर पे इसके ऊपर आमादा हो जाएगा कि मैं मैंने अभी दो का जिक्र किया है मिसाल के तौर पे आपके साथ। इसी तरीके से हम सेवनटीन के ऊपर अगर हम बात करना चाहें तो हम सेवनटीन के ऊपर बात कर सकते हैं। वो इस बात के ऊपर आमादा हो जाएगा कि मुझे पानी को सेव करना है, ये अच्छी बात है, मुझे पोल्यूशन को कम करना है, ये अच्छी बात है, पोल्यूशन ज़्यादा होगी ये बुरी बात है। हमारे जितने भी सेवनटीन एम डी जीज़ हैं, अगर हर एम डी जीज़ के ऊपर उसका बिलीफ आ गया है, उनके वैल्यूज़ के अंदर वो शामिल हो गया है, वैल्यूज़ में इनकलकेट हो गया है कि ये अच्छी है, ये बुरी है, दरख्त लगाना अच्छी बात है, दरख्त काटना बुरी बात है। तो अगर ये सोच बन गई है तो वो जंगलात को नहीं काटेंगे और वो दरख्त लगाएंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारी जो यंग जनरल बच्चे हैं, चिल्ड्रन हैं, यंग जो यंग।
नेशन है वो ड्राइविंग हो जाएगी कल्चर से, क्योंकि वो बुनियादी तौर पे कल्चर से ही चीज़ें सीख रही होती है। उसके अंदर चाहे वैल्यूज़ हो, चाहे लैंग्वेज हो, चाहे नॉलेज हो, आर्ट हो, इंटीरियर एक्सटीरियर डेकोरेशन हो, विजडम हो। अब ये तमाम चीज़ें जो हैं ये कल्चर डिटर्मिनेंट्स हैं। आपके वैल्यूज़, आपके बिलीफ्स, आपकी लैंग्वेज, आपका नॉलेज, आर्ट, विजडम। अब ये कल्चर के अंदर अगर हमारे पास चेंज आती है और उस चेंज के जो असरात मुरतब होते हैं यंग चिल्ड्रन के ऊपर, वो क्या मुरतब होंगे कि वो जो चेंज आ गई है अब नई नस्ल के अंदर वो ऐसी इनपुट हो जाएगी कि उसके बाद वो आगे कंटिन्यू कर लेगी और वो सस्टेन करेगी। अब उसकी जो रिटेंशन है वो रिटेंशन अगले 20-30 सालों तक हमें लेके जाएगी। यानी अगर आज की नेशन हमने एक चेंज लिया है और वो चेंज लाने के बाद हमारे जो बिलीफ्स थे या हमारे स्टैंडर्ड्स थे, हमने नई जनरेशन के अंदर वो सोच कलेक्टिव, इंडिविजुअली या कलेक्टिव हमने डेवलप कर दी, अब ये उसके अंदर कंक्रीट हो जाएगी और ये कल्चर का हिस्सा बन जाएगा और आने वाली नस्ल में that will be part of the culture. वो ह्यूमैनिटी हो, वो इनइक्वलिटी हो, कुछ भी चीज़ हो, यानी हम अगर सत्रह के सत्रह जो है ना उनको बात करते हैं स्टैंडर्ड्स को और हम उसको इंटरप्रेट कर लेते हैं तो वो सारे के सारे रियलिटी में ट्रांसफॉर्म हो जाएंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारे पास जो कल्चर पैरामीटर्स हैं, जो representative of the physical creations made, used and shared by the members and the certain society, and the abstract unseen human creation by the society fashioned towards the behavioral influence, including the symbols, language, values and the norms. अब देखें ये दोनों चीज़ें जो हमारे पास है, एक तरफ हमारे पास जो पैराडाइम है वो है फिजिकल, आउटपुट ओरिएंटेड है, दूसरी तरफ जो हमारे पास पैराडाइम है वो अनसीन है। अब अगर इन दोनों को हम मिला लेंगे और दोनों के मिलाने के बाद यानी हमारी आउटपुट में भी चेंज आई, हमारी सोच में भी चेंज आई, हमने इस वजह से पानी ज़ाया नहीं किया कि इसके ऊपर पैसे लगे हुए हैं, इकोनॉमिक है कि हमने पचास रुपए की बोतल ली कि नहीं यार इसको ज़ाया नहीं करना, बल्कि हमारी सोच में चेंज आ गई, ये जो पैसे लगे हुए हैं चेंज नहीं करना, ये हमारी मटेरियलिस्टिक अप्रोच हो गई, फिजिकल क्रिएशन हो गई हमारे पास कि जी हमारे पास ये इतने पचास साठ रुपए की बोतल है पानी की और ये ज़ाया हो जाएगी तो हमारे पैसे ज़ाया हो जाएंगे। ये थी मटेरियलिस्टिक और फिजिकल जो समझ लें कि क्रिएशन हो गई हमारी सोच की। दूसरी तरफ हमने हमारे जहन में ये आ गया कि नहीं, हमने पानी को सेव करना है, और जब पानी को सेव करना है, क्यों करना है, हमारी सोच बैठ गई कि हमने एग्रीगेशन के लिए, इरिगेशन के लिए हमें सत्तर फीसद पानी चाहिए, हमने उसके लिए सेव करना है। तो लिहाजा इससे हमारे पास हमारे वैल्यूज़, हमारे नॉर्म्स, वो ऑटोमेटिकली जो है ना वो हमारे पास अब वो चेंज होने के बाद इस हालत में चले गए हैं कि अब वो अनचेंजेबल होके हमारे पास सस्टेनेबिलिटी की तरफ चले गए हैं। और एक जनरेशन जब सस्टेनेबिलिटी की तरफ चले जाएगी तो फिर वो कंटिन्यूटी की तरफ चलेगी।